आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के बोर्ड एग्ज़ाम टेंथ क्लास के बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे और ये ऑब्जेक्टिव सवाल विज्ञान मतलब साइंस सब्जेक्ट के होंगे। ठीक है, तो पहला सवाल है और इसको आप टेस्ट के रूप में या रिवीजन के रूप में ले सकते हैं। जो भी सवाल नया लगे उसको आप नोट कर लीजिएगा, है ना, ताकि एग्जाम में आपको मदद मिल सके। तो पहला सवाल है, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस उपकरण से संभव होता है? ऑप्शन ए दर्पण, option B lens, option C prism या ऑप्शन डी कांच की सिल्ली। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी प्रिज्म। दूसरा सवाल, अवतल लेंस का आवर्धन एम बराबर होता है। Option A U by V, option B U into U, option C U plus V, option D V by U. तो इस सवाल का सही जवाब होगा option D V by U. तीसरा सवाल, विद्युत हीटर में तार की कुंडली किस तत्व की बनी होती है? Option A nichrome, option B platinum, option C लोहा, ऑप्शन डी तांबा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए नाइक्रोम। चौथा सवाल, विद्युत बल्ब का तंतु बना होता है। ऑप्शन ए लोहा का, ऑप्शन बी तांबा का, ऑप्शन सी टंगस्टन का, ऑप्शन डी एल्युमिनियम का। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी टंगस्टन का। पांचवा सवाल, विद्युत का अच्छा चालक है। ऑप्शन ए लकड़ी, ऑप्शन बी चांदी, ऑप्शन सी प्लास्टिक या ऑप्शन डी कार्बन। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी चांदी। छठा सवाल, आवेश का एसआई मात्रक होता है। Option A coulomb, option B joule, option C ohm, option D volt. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए कूलॉम। सातवां सवाल, जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? ऑप्शन ए तापीय ऊर्जा, ऑप्शन बी नाभिकीय ऊर्जा, ऑप्शन सी सौर ऊर्जा, ऑप्शन डी स्थितिज ऊर्जा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी स्थितिज ऊर्जा ऊर्जा। आठवां सवाल, डाय डायनेमो से कैसी धारा प्राप्त होती है? ऑप्शन ए पर्यावर्ती प्रत्यावर्ती धारा, ऑप्शन बी दृष्ट धारा, ऑप्शन सी दोनों या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी दोनों, प्रत्यावर्ती धारा और दृष्ट धारा दोनों।
नौवां सवाल, विद्युत जनित्र का सिद्धांत आधारित है। ऑप्शन ए विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर, ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर, ऑप्शन सी प्रेरित विद्युत धारा पर, ऑप्शन डी प्रेरित चुंबकत्व पर। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर। दसवां सवाल, लघुपतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है, ऑप्शन बी बहुत कम हो जाता है, ऑप्शन सी परिवर्तित नहीं होता, ऑप्शन डी निरंतर परिवर्तित होता है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए बहुत अधिक बढ़ जाता है। ग्यारहवां सवाल, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं। Option A galvanometer, option B जनित्र, ऑप्शन सी एमीटर या ऑप्शन डी मीटर। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी जनित्र। बारहवां सवाल, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? ऑप्शन ए ऊष्मीय, ऑप्शन बी चुंबकीय, ऑप्शन सी रासायनिक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन ए सही होगा, है ना, ऑप्शन ए सही होगा चुंबकीय। ठीक है, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? तो ऑप्शन ए सही होगा ऊष्मीय। तेरहवां सवाल, तेरहवां सवाल, हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह दो सौ बीस भी दृष्ट धारा होती है, या ऑप्शन बी बारह भी दृष्ट धारा, या ऑप्शन सी दो सौ बीस भी प्रत्यावर्ती धारा, या ऑप्शन डी बारह भी प्रत्यावर्ती धारा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी दो सौ बीस भी प्रत्यावर्ती धारा। तो तेरह का ऑप्शन सी सही होगा। चौदहवां सवाल, परमाणु के नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉन होता है। ऑप्शन ए ऋणावेशित, ऑप्शन बी धनावेशित, ऑप्शन सी उदासीन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी उदासीन होता है। तो चौदह का सी सही होगा। पंद्रहवा सवाल, तारे के टिमटिमाने का कारण है। ऑप्शन ए वायुमंडलीय अपवर्तन, ऑप्शन बी वायुमंडलीय परावर्तन, ऑप्शन सी कुल परावर्तन, ऑप्शन डी कुल अपवर्तन। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मतलब वायुमंडलीय परावर्तन। तो पंद्रह का ऑप्शन बी सही होगा।
सोलहवां सवाल, सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है काला, ऑप्शन बी पीला, ऑप्शन सी हरा या ऑप्शन डी श्वेत, या श्वेत मतलब उजला है ना। तो सोलह का मतलब सिल्वर क्लोराइड का रंग जो होता है वो श्वेत होता है और आयोडाइड का रंग पीला होता है, ठीक है। तो सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है? तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी श्वेत होता है। सत्रहवां सवाल, रासायनिक अभिक्रिया को व्यक्त किया जाता है ऑप्शन ए संकेतों के रूप में, ऑप्शन बी समीकरणों के द्वारा, ऑप्शन सी अणुसूत्रों के रूप में, ऑप्शन डी सरल सूत्रों के द्वारा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी समीकरणों के द्वारा। अठारहवां सवाल, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच मान संभव क्या होगा? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी एक, ऑप्शन सी पाँच या ऑप्शन डी चार। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए दस। और पीएच मान से संबंधित पीएच मान क्या होता है, पीएच स्केल क्या होता है, इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाया गया है, तो हम डिटेल पूरा इसका हिस्ट्री के साथ, ठीक है। तो आप है ना इससे चैनल को वीडियो में आप सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। उन्नीसवां सवाल, एंटीमनी क्या है? ऑप्शन ए उपधातु, ऑप्शन बी धातु, ऑप्शन सी अधातु, ऑप्शन डी मिश्र धातु। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए उपधातु। तो उन्नीस का ए सही होगा। बीसवां सवाल, स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है तांबा का, ऑप्शन बी लोहा का, ऑप्शन सी एल्यूमिनियम का, ऑप्शन डी टीन का। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी लोहा का। इक्कीसवां सवाल, कार्बनिक यौगिकों का आवश्यक तत्व है। Option A C, option B S, option C P, option D H. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए सी होगा। बाईसवां सवाल, आधुनिक आवर्तन, बाईसवां सवाल क्या है? आधुनिक आवर्त सारणी में कितने क्षैतिज पंक्तियां हैं? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी अठारह, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी नौ। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी अठारह। तेईसवां सवाल, सोना की परमाणु संख्या है। ऑप्शन ए उनतीस, ऑप्शन बी नवासी, ऑप्शन सी उनासी, ऑप्शन डी उनचालीस। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी उनासी, सेवेंटी नाइन। ठीक है, तो तेईस का सी सही होगा।
चौबीसवां सवाल, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए एक होती है, ऑप्शन बी पाँच होती है, ऑप्शन सी दो होती है, ऑप्शन डी तीन होती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी मतलब तीन होते हैं। पच्चीसवां सवाल, आव, आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं? पच्चीसवां सवाल क्या है? आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं? ऑप्शन ए दो, option B eight, option C eighteen, option D seven. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी एटीन मतलब अठारह होते हैं। छब्बीसवां सवाल, मछलियाँ किस अंग द्वारा श्वसन श्वसन करती है? मछलियाँ किस अंग द्वारा श्वसन करती है? ऑप्शन ए गिल्स से, ऑप्शन बी कोशिका झिल्ली से, ऑप्शन सी फेफड़ा से, ऑप्शन डी ट्रेकिया से। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए गिल्स से। सत्ताईसवां सवाल, पादप में फ्लोएम संवाहक होता है। ऑप्शन ए भोजन का, ऑप्शन बी अमीनो अम्ल का, ऑप्शन सी जल का, ऑप्शन डी सीओ टू का। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए भोजन का, और जाइलम जो होता है वो जल का, ठीक है, और फ्लोएम जो होता है वो भोजन का। अट्ठाईसवां सवाल, तो सत्ताईसवां सवाल का सही आंसर होगा ऑप्शन ए भोजन का। अट्ठाईसवां सवाल, कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली है? ऑप्शन ए पारगम्य, ऑप्शन बी अपारगम्य, ऑप्शन सी अर्धपारगम्य, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी अर्धपारगम्य। उनतीसवां सवाल, मानव हृदय में पाए जाते हैं। ऑप्शन ए तीन वेश्म मतलब तीन चैम्बर, या ऑप्शन बी चार वेश्म, ऑप्शन सी दो वेश्म, या ऑप्शन डी पाँच वेश्म। ठीक है, तो मानव हृदय में चार चैम्बर मतलब चार को कोष्टक या चार वेश्म पाए जाते हैं। तो उनतीस का सही जवाब होगा ऑप्शन बी। तो उनतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी, चार वेश्म। तीसवा सवाल, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है पोषण से, उत्सर्जन से, श्वसन से या परिवहन से। ठीक है, तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी उत्सर्जन से। ठीक है, जो हमारा किडनी है वो किस तंत्र से संबंधित है? तो ऑप्शन बी उत्सर्जन तंत्र से संबंधित है। तो तीस का ऑप्शन बी सही होगा, ऑप्शन बी।
इकतीसवां सवाल, फूल का कौन सा भाग फल में बदलता है? ऑप्शन ए पुंकेसर, ऑप्शन बी स्त्री केसर, ऑप्शन सी अंडाशय, ऑप्शन डी बीज। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी अंडाशय। बत्तीसवां सवाल, मनुष्य कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या क्या है? ऑप्शन ए छियालीस गुणसूत्र, ऑप्शन बी बाईस जोड़े, ऑप्शन सी चवालीस गुणसूत्र, ऑप्शन डी चौबीस जोड़े। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए छियालीस गुणसूत्र होते हैं। तो बत्तीस का ए ऑप्शन सही होगा। तैंतीसवां सवाल, निम्न में से कौन सा अंग संवेदी संग्राही नहीं है? ऑप्शन ए कान, ऑप्शन बी आंख, ऑप्शन सी नाक, ऑप्शन डी दिमाग। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी दिमाग। चौंतीसवां सवाल, किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तन का कारण है? ऑप्शन ए। चौंतीसवां सवाल क्या है? किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तन का कारण है? Option A testosterone, option B testosterone, option C thyroxine या ऑप्शन डी ए और बी दोनों। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी। तो चौंतीस का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी ए और बी दोनों। ठीक है, ए और बी दोनों होगा। तो चौंतीस का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, मतलब टेस्टोस्टेरोन भी होगा और एस्ट्रोजेन भी होगा। तो चौंतीस का ऑप्शन डी सही होगा, मतलब ए और बी दोनों सही होगा। पैंतीसवां सवाल, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है? अमीबा में, ऑप्शन बी ईस्ट में, ऑप्शन सी प्लाज्मोडियम में, ऑप्शन डी लेशमानिया में। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी ईस्ट में। तो पैंतीस का बी ऑप्शन सही होगा। छत्तीसवां सवाल, पुष्प का नर पुष्प का नर जन जननांग कहलाता है। छत्तीसवां सवाल क्या है? पुष्प का नर जननांग कहलाता है। ऑप्शन ए पुंकेसर, ऑप्शन बी जयांग, ऑप्शन सी पंखुड़ी या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो छत्तीस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए पुंकेसर। सैंतीसवां सवाल, निम्नलिखित में से कौन एक लिंगी पुष्प है? ऑप्शन ए गुड़हल पुष्प, ऑप्शन बी सरसों पुष्प, ऑप्शन सी पपीता पुष्प, ऑप्शन डी गुलाब पुष्प। तो इस सवाल का सही जवाब होगा, सैंतीस का सही जवाब होगा ऑप्शन सी पपीता पुष्प। अड़तीसवां सवाल, जीवाणु एक कवक कहलाते हैं। ऑप्शन ए उत्पादक, ऑप्शन बी अपघटक, ऑप्शन सी उपभोक्ता, ऑप्शन डी आहार श्रृंखला। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी अपघटक।
डिकम्पोजर। उनतीस उनचालीसवां सवाल, पर्यावर्तन के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन ए जलमंडल, ऑप्शन बी स्थलमंडल, ऑप्शन सी वायुमंडल या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। चालीसवां और आज का अंतिम सवाल, पौधों और पशुओं की कोशिकाओं का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन ए अनुवांशिकी, ऑप्शन बी कोशिका विज्ञान, ऑप्शन सी साइटोजेनेटिक्स या ऑप्शन डी ऊतक विज्ञान। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी कोशिका विज्ञान। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं ये सारा आपको अच्छा लगा होगा और इन सारे जो भी हम सवाल पढ़े इन सबको डीप से पढ़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि है ना इन सारे टॉपिक पे अलग-अलग वीडियो हमारे चैनल पे अप अपलोड किए जाएंगे। क्योंकि अब हिस्ट्री को शुरू कर दिया गया है, पूरा शुरू से इन तक पढ़ाया जाएगा, एकदम बेसिक से एडवांस तक। तो हिस्ट्री चालू है, हिस्ट्री के साथ साथ और भी सब्जेक्ट पढ़ाई होंगी, उसके साथ साथ बायोलॉजी भी होगी। ठीक है, चलिए तो हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल भी बजा दे। And thank you so much for watching this video.